नमस्कार, bole bharat में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है अभिषेक तिवारी। अब हमारा चुनावी सर्वे aligarh पहुंच चुका है। aligarh से हम ये खबर आप तक पहुंचा रहे हैं। उससे पहले मैंने सोचा कि थोड़ा बहुत aligarh के बारे में आपको बताते चले। फिलहाल अभी हम लोग muslim university के बाहर खड़े हैं। कहेंगे कैमरा पर्सन से दिखाइए muslim university को। और सबसे बड़ी बात तो यह है कि muslim university सबसे ज़्यादा मशहूर यूनिवर्सिटियों में विख्यात है और aligarh अपने जो तालीम और ताले के लिए भी दुनिया भर में मशहूर रहता है, लेकिन इस muslim university से तमाम ऐसे छात्र निकले हैं जो देश और दुनिया में काफ़ी अपना नाम कमा रहे हैं। आपको बताते चलें कि ये muslim university को लेकर के भी बातें पहले से आती रही हैं। दरबदर इसमें से भी राजनीतिक एजेंडे वाली खबरें निकलती रही हैं, राजनीति होती रही है और muslim university को लेकर के बहुत चर्चा रहता है। इसीलिए हमने सोचा एक बार फिर से दिखाया जाए जरा muslim university को। सबसे पहले muslim university हमारे लिए महत्वपूर्ण है और इसमें बहुत सारे ऐसे छात्र छात्राएं हैं जो लगातार यहाँ से राजनीति में भी काफ़ी सक्रिय रहे हैं। आपको बता दें कि सर सैयद अहमद खान ने शिक्षा के जिस मंदिर की नींव रखी थी वो विश्व प्रसिद्ध aligarh muslim university यही है जो अभी हम आपको लगातार दिखा रहे हैं। अब थोड़ी सी सियासत के बारे में बात कर लेते हैं। सियासत पे अगर बात की जाए तो सियासत में सबसे ज़्यादा अगर चर्चा है, कोई खास वजह विधानसभा चुनाव है। ऐसे में विधानसभा चुनाव से जुड़ी हुई खबर सबसे ज़्यादा चर्चित यह है कि आखिरकार aligarh से इस बार का विधायक कौन बनेगा। हम लगातार पब्लिक ओपिनियन करके हम आप तक यह खबरें पहुंचाएंगे, दिखाएंगे जनता का मूड क्या है। लेकिन उससे पहले जरा आप जान लीजिए, aligarh में aligarh जनपद है, इस जनपद के अंतर्गत सात विधानसभा की सीटें आती हैं। सात विधानसभा की सीटों में पहले 2012 में अन्य दलों का कब्जा हुआ करता था 2012 तक। 2012 से 17 तक सपा काबिज रही। सपा 2017 में दूसरे स्थान पर चली गई, क्योंकि दूसरे स्थान पर जाने के पीछे की वजह नरेंद्र मोदी लहर बताया जा रहा था। माना ऐसा जा रहा था कि aligarh university जो है उससे छात्र राजनीति काफ़ी ज़्यादा सक्रिय रहती है, इसलिए aligarh जनपद में युवाओं की बहुत ज़्यादा संख्या ऐसी रहती है जो काफ़ी राजनीति में दिलचस्पियां दिखाती हैं। और जो मोदी लहर, योगी लहर जो चला था वो सोशल मीडिया का ज़माना था और सोशल मीडिया पर सबसे ज़्यादा पकड़ बीजेपी की मानी जाती है। ऐसे में माना यह गया कि सोशल मीडिया ने मोदी योगी लहर लाया और उसी में बीजेपी जीत गई। जनपद में सात विधानसभा की सीटें आती हैं और सातों विधानसभा की सीट पर बीजेपी ने जीत दर्ज कर ली। इस बार फिर से बीजेपी के तरफ से यहाँ के लिए पत्ते खोल दिए गए हैं, लेकिन वहीं सपा के तरफ से अगर बात करें तो पुराने कैंडिडेट को एक बार फिर से सपा ने चुनावी मैदान में उतारा है। बीजेपी ने भी अपने उसी कैंडिडेट के साथ दांव खेला है। अब देखना बड़ा दिलचस्प होगा किसका पलड़ा भारी होता है कि आखिरकार एक तरफ से सपा, दूसरी तरफ से बीजेपी की टक्कर मानी जा रही है। तीसरे दलों के लिए कोई खास तवज्जो नहीं दिया जाता जा रहा है उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के मद्देनजर, चाहे वो बीएसपी हो, कांग्रेस हो, मीम हो, भीम आर्मी हो, कोई भी राजनीतिक दल हो। एक तरफ सपा गठबंधन के साथ आ रही है, वहीं दूसरी तरफ अगर हम बात कर लें तो बीजेपी है। बीजेपी योगी आदित्यनाथ के चेहरे पर चुनाव लड़ने वाली है और यही से चर्चा उठना शुरू हुआ। aligarh muslim university, aligarh जनपद, आपको बता दें सबसे ज़्यादा तालीम और ताले के लिए विख्यात माना जाता है। तालीम कैसी है वो जब लोगों से हम बात करेंगे तब समझ में आ, आ जाएगा आपको भी। तालीम पे क्यों क्यों मशहूर है आगे की खबर में हम जरूर दिखाएंगे। थोड़ा बहुत समीकरण के साथ अगर चलें, 2012 में जिस कैंडिडेट ने सपा के टिकट पर चुनाव जीता था उसी को इस बार भी सपा गठबंधन के तरफ से प्रत्याशी बनाकर aligarh से उतारा गया है। aligarh से उतारे जाने के बाद चुनावी दंगल बड़ा दिलचस्प हो गया है। सातों के सातों विधानसभा सीटें जो है बीजेपी के खाते में है, इसलिए सबसे ज्यादा मुश्किल की घड़ी बीजेपी के लिए है राजनीतिक दृष्टिकोण से भी। और अगर इन सातों पर काबिज हुए विधानसभा सीटों पर बीजेपी के प्रत्याशियों के लिए भी, क्योंकि बीजेपी के पास अब साख बचाने की लड़ाई हो गई है। अखिलेश यादव अगर एक भी सेंधमारी कर पाने में सक्षम हो जाएंगे तो यहाँ से बीजेपी को मुंहतोड़ जवाब देने की बातें आने लगेंगी, चर्चा होने लगेगा। देखना है आगे क्या होता है, अगली खबर में हम आपको बताएंगे। पूरे लेट लतीफ़े के साथ हम आपको बताते रहेंगे। देर बद, देर रहेगी लेकिन सवेर जरूर होगा, क्या होगा आगे जरूर बताएंगे। फिलहाल इस खबर में इतना ही। आगे की खबरों के लिए आप बने रहे हमारे साथ। नमस्कार।